सभी मेरे किसान भाई, पशुपालक भाई, डेयरी फार्मर्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल pashu upchar animal treatment में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि भैंस जो है ब्याहने के बाद एक टाइम दूध देने लग जाती है और इस समस्या का क्या कारण है, इस समस्या का कारण जानेंगे, साथ में इसका क्या इलाज है, इसके इलाज के बारे में बात करेंगे। किसान भाइयों से निवेदन है कि वीडियो को आप पूरा देखिएगा क्योंकि ये आपके बहुत काम का वीडियो है। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको समय समय पे pashu upchar से संबंधित सारी जानकारी मिलती रहे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं कि भैंस का एक टाइम दूध देने का कारण, भैंस एक टाइम दूध पर क्यों आ जाती है, शुरुआत कैसे होती है, इसके लिए पहले बारे बारे में बात कर लेते हैं। होता क्या है कि भैंस के ब्याने के बाद अधिकतर दो परिस्थिति बनती है, या तो उसका बच्चा मर जाता है, उसके कारण भी भैंस और नहीं सेट पा हो पाती तो वो एक ही टाइम दूध देती है, या फिर दूसरी कंडीशन ये भी बनती है कि उसका बच्चा होने के बाद भी वो एक ही टाइम दूध देती है। एक कंडीशन और भी बनती है साथ साथ में कि भैंस जो है तीन चार महीने तीन महीने बाद वो एक टाइम हो जाती है, जबकि उसके तो अभी पहली बार ब्याई है या दूसरी बार ब्याई है और उसके पूरा दूध देने का समय होता है, यानी कि वो पूरा जो लैक्टेशन पीरियड जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं, हिंदी में बोले तो उसकी पूरी दुग्ध अवस्था जो होती है आठ महीने से लेकर दस महीने की, उसको पूरा दोनों टाइम दूध देना चाहिए एक जैसा और अच्छे से दूध देना चाहिए। तो इस वजह इसमें क्या होता है कि भैंस जो है एक टाइम दूध देने लग जाती है और एक टाइम कितना दूध देती है वो, यदि कोई भैंस छः लीटर दूध दे रही है एक टाइम, या पाँच लीटर एक टाइम दूध दे रही है, पाँच लीटर सुबह दे रही है, पाँच लीटर शाम को दे रही है, तो वो एक ही टाइम देने लग जाएगी वो चार पाँच लीटर, और एक टाइम का दूध जो है वो ख़त्म हो जाएगा। अब इसमें कारण पहले जानेंगे और इससे नुकसान क्या होगा पशुपालक भाई का कि वो अगर पाँच लीटर दूध उसने एक टाइम देना बंद कर दिया है या फिर तीन लीटर भी दूध देना बंद कर दिया है एक टाइम, तो पशुपालक को सीधे यानी कि चालीस गुणित तीन एक सौ बीस रुपये प्रतिदिन का उसको नुकसान होगा। और यदि वो भैंस छः महीने आठ महीने तक लगातार इस ढंग से दूध देती रहती है तो कितना आर्थिक नुकसान होता है पशुपालक भाई का। एक थोड़ी जागरूकता आप जिसे लाएंगे तो ये समस्या भी आपकी चली जाएगी। इसमें इतना ज़्यादा कोई पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, केवल वीडियो को अच्छे से देखिएगा और समझिएगा। शुरुआत कहाँ से होती है इस बारे में बात कर लेते हैं। भैंसों में क्या होता है कि कैल्शियम की जैसे कमी होती है ब्लड के अंदर, भैंस दूध देने में नाटक करने लग जाती है। नाटक की शुरुआत कहाँ से होती है आप किसान भाई अच्छे से समझिएगा। चाहे आपकी भैंस आठ दिन पहले ब्याई हुई हो या तीन महीने बाद की स्थिति हो, दूध निकालते निकालते वो टांगे उठाने लग जाए, बार बार टांगे पटकने लग जाए, तो समझ लीजिए ये लक्षण वो है, वो भैंस ने आपको बता दिया है कि मैं एक टाइम होने वाली हूँ और ये एक टाइम दूध ही दूंगी। आप इसका उस जैसे ही दो तीन दिन तक, ऐसा नहीं होता है कि भैंस एकदम से अचानक से कि चलो आज छुट्टी है एक ही टाइम, कल से एक टाइम दूध ही मिलेगा, आप आओगे भी सही तो दूध निकालने तो पर मैं दूध नहीं दूंगी, ऐसा नहीं होता है। भैंस आपको बिल्कुल बाकायदा संकेत देती है। यदि आपने इन सही संकेतों को समझ लिया है तो आप इसका उपचार करके इस समस्या से पार पा सकते हैं, इसको ठीक कर सकते हैं। कैसे करेंगे? भैंस कि ब्लड में जैसे ही कैल्शियम की कमी हुई, कैल्शियम की कमी होने से क्या होगा कि दूध जो ब्लड का ब्लड के अंदर कैल्शियम के लेवल डाउन हुआ तो वो भैंस है नाटक करने लग जाएगी दूध देने में और वो एक टाइम होने की कंडीशन पर पहुंच जाएगी यदि आपने ध्यान नहीं दिया तो। जबकि गायों के साथ, गायों की बात कर लेते हैं थोड़ी, आप वीडियो को पूरा देखिएगा, मैं बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि ये आपका बहुत ही काम का वीडियो है। गायों के साथ ऐसा नहीं होता है। जितने भी पशुपालक भाई है, किसान भाई है, जो बचपन से पशुओं को रखते आ रहे हैं, उन्होंने भी अपने अनुभव में देखा है कि गाय कभी भी एक टाइम नहीं होती है। सौ गायों में से एकाधिक गाय ऐसी होती है जो एक टाइम दूध देने लग जाती है और वो भी कंडीशन कब बनती है कि जब तक आप उसको अगर दो साल तीन साल तक भी कृत्रिम गर्भाधान नहीं करवाते फिर वो एक जाके एक टाइम दूध देती, फिर भी देती ज़रूर है। भैंसों जैसा उसमें स्थिति नहीं होती है। अब गाय क्यों एक टाइम नहीं होती, सबसे पहले इसका कारण जान लेते हैं तो आपको इसका भी, भैंस का भी समझ में आ जाएगा। गायों के अंदर प्राकृतिक रूप से क्या होता है कि कैल्शियम जो है, कैल्शियम की कमी ब्लड में भले कितने भी कम क्यों ना हो, उस कैल्शियम की पूर्ति जो है उसकी जांघ की जो हड्डी होती है, फीमर बोन बोला जाता है, बोलते हैं इसको, फीमर बोन से कैल्शियम रिलीज होता है, यानी कि वहाँ से कैल्शियम निकलता है और वो दूध के अंदर मिक्स होता है। इसकी वजह से गाय अगर वो छः लीटर एक टाइम दूध दे रही है या पाँच लीटर दे रही है तो दूध कम होते होते आपका दो ढाई लीटर तक आ जाएगा, पर वो दोनों समय का दे, दूध देगी। भैंसों के साथ ऐसी कंडीशन बिल्कुल नहीं होती। अब मैं गायों की एक बार और बात बताना चाहता हूँ आपको इम्पोर्टेंट। जब ऐसी कंडीशन बनती है कि गायों में से कैल्शियम रिलीज होने लग जाता है फीमर बोन यानी कि जांघ की हड्डी से, तो मान के चलिए कि गाय की हालत ऐसी दुबली हो जाएगी बिल्कुल वो, और इतनी दुबली हो जाएगी कि आपको उसकी हड्डियाँ और उसकी पसलियाँ और उसकी जांघ जो है, पुट्ठे वगैरह सारे उसके हड्डियाँ ऐसे ऊपर की तरफ उठे हुए नजर आएंगे। क्यों उठे हुए नजर आएंगे? क्योंकि आप उसमें कैल्शियम की पूर्ति नहीं करेंगे, गाय कर कर रहे हैं। तो उसके लिए क्या करना चाहिए कि गायों के अंदर आप ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में हरा चारा खिलाइए और साथ में कैल्शियम की पूर्ति भी करें, तो ये कंडीशन गायों में नहीं होगी। अब कर लेते हैं भैंस की बात। भैंसों में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। यदि कैल्शियम की थोड़ी भी कमी हुई तो भैंस दूध देना बंद कर देगी, वो एक टाइम दूध देने लग जाएगी। और उसका जो है, जैसे कि मैंने गायों के बारे में बताया कि गायों में कैल्शियम रिलीज होता है यानी कि निकलता है हड्डियों से, जांघ की जो हड्डी होती है दोनों पैरों की पिछले, वहाँ से कैल्शियम निकलता है गायों में, जबकि भैंसों में बिल्कुल भी ऐसा नहीं होगा। भैंस कितनी भी हष्ट पुष्ट क्यों ना हो, कितनी भी हेल्थी क्यों ना हो, वहाँ से कैल्शियम नहीं निकलता है। उसकी शारीरिक शारीरिक रचना इस प्रकार से होती है कि कैल्शियम रिलीज नहीं होगा, उसको कैल्शियम की पूर्ति जो खून के अंदर बाहर से करना पड़ेगी आहार के द्वारा, चाहे आप हरा चारा दीजिए चाहे बाहर से कैल्शियम ला के दीजिए, जब तक आप कैल्शियम देते रहेंगे भैंस दोनों टाइम अच्छे से दूध देती रहेगी। अब शुरुआत कर लेते हैं कि अगर ऐसी समस्या हो रही है और यदि आपका भैंस गाभन है तो इस समस्या आगे हो ही ना फ्यूचर में, इसके लिए क्या करें? तो इसके लिए मैं आपको उपचार बता देता हूं कि जब आपके भैंस गाभन है तो उसकी पूरे गर्भावस्था में उसको हरा चारा खिलाइए। दो टाइम हरा चारा नहीं खिला सकते तो कम से कम उसको प्रतिदिन दस से पंद्रह किलो हरा चारा ज़रूर दीजिए। ये भैंस की रिक्वायरमेंट होती है। साथ में आप चार महीने की जब गर्भावस्था आपकी भैंस की हो जाए, इसके बाद आप मिनरल मिक्सचर ज़रूर दीजिए। कब तक मिनरल मिक्सचर देना है? मिनरल मिक्सचर देना है आपको जब तक कि आपकी भैंस नहीं भी आ जाती, यानी कि पाँच किलो मिनरल मिक्सचर आपके लिए सफिशिएंट हो जाएगा। यानी कि तीस से चालीस ग्राम, मैक्सिमम पचास ग्राम अगर आपकी भैंस की बहुत अच्छी हेल्थ है तो आप प्रतिदिन एक टाइम दीजिए। इससे क्या होगा मिनरल मिक्सचर से? मिनरल मिक्सचर से यह होगा कि उसके अंदर दुनिया भर के विटामिन्स, मिनरल्स और कैल्शियम है, साथ में फास्फोरस है, तो भैंस के अंदर कैल्शियम की पूर्ति बनी रहेगी और आपकी भैंस जो है एक टाइम कभी नहीं होगी। किसी भी कंडीशन में पूरे दुग्ध अवस्था में पूरे दोनों समय एक जैसा दूध देगी। एक टाइम की जो समस्या होती है सभी किसान भाइयों की बहुत अच्छे से समझते हैं कि वो कितनी बड़ी प्रॉब्लम होती है, नहीं होगी। अब यदि आपकी भैंस एक टाइम दूध दे रही है और आप चाहते हैं कि ये समस्या सॉल्व हो जाए, इस प्रॉब्लम को कैसे ख़त्म किया जाए, तो इसका कैसे करें? अब शुरुआत ऐसे करेंगे कि जब आपको लगता है कि आपको पता चल गया कि भैंस आज एक टाइम, अब जैसे आप दूध निकालने जाएंगे तो वो बार बार बैठने नहीं देगी दूध निकालने के लिए, टांगे पटकेगी और बार बार आपको लात मारेगी, उठाएगी, तो आप समझ जाएगी समझ जाएंगे कि भैंस आज दूध नहीं दे रही है। तो आप पहले दिन तो ये समझते हैं कि कोई कारण रहा होगा जिसकी वजह से आज दूध नहीं दिया। दूसरे दूसरे दिन भी यही स्थिति बनती है, तीसरे दिन भी यही स्थिति बनती है। इसके बाद तो भैंस दूध देना बिल्कुल बंद कर देती है। जब किसान भाई, मैंने आपको पहले बताया है कि ये संकेत देने लगे कि जब आप सामान्य रूप से अपनी भैंस का दोनों समय दूध निकाल रहे हैं और भैंस टांगे उठाने लग जाए, पटकने लग जाए, आपको बार बार दूध निकालते निकालते डिस्टर्ब करने लग जाए, तो समझ जाइए कि भैंस सौ प्रतिशत एक टाइम होगी। इस तो इससे पहले ही उसको कैल्शियम जेल जो आते हैं एडवांस फार्मूला में, उसको छह सौ एम एल, नौ सौ एम एल और आजकल एक एक लीटर की पैकिंग में आने लगे हैं। मिनिमम उसको तीन सौ एम एल का डोज है, वो एक टाइम दीजिए। उससे क्या होगा कि इंस्टेंट यानी कि तत्काल कैल्शियम की पूर्ति उसके पर शरीर में हो जाएगी इस और आपकी भैंस एक टाइम देने से बच जाएगी। पर आपके लिए एक आप एक आपको एक काम और भी करना होगा इसके साथ। क्या करना होगा? दूध निकालना नहीं छोड़ना पड़े छोड़ना होगा। आप ये नहीं सोचे कि मेरी भैंस को आप एक सप्ताह बीत चुका है और इसने दूध निकालना तो बिल्कुल देना बंद कर दिया है, अब मैं दवाई दूंगा तो ये मुझे दोनों टाइम दूध देने लग जाएगी। ऐसा नहीं होता है कि भैंस आपको बुला के बोलेगी कि भाई आ जाओ, मेरे मैं तैयार हूँ, आप मेरा दूध निकाल लीजिए। ऐसा नहीं होगा। जब आपकी भैंस एक टाइम दूध देने लगने की कंडीशन में आ गई है या आ गई है आ, आ जाती है तो उसका दूध निकालना मत भूलिए। आप उसके पास बैठिए, भले वो लात मारे कुछ भी करे, भले वो दो बूंद वहाँ से दूध निकले, आपको दूध निकालना छोड़ना नहीं है, भले वो पचास ग्राम दूध दे। इसलिए नहीं छोड़ना है कि भैंस की एक ख़राब बहुत बेकार आदत होती है हैबिट्स यानी कि उसका जो आदत, अंग्रेज आदत ये होती है कि ये जैसे आपने ढील छोड़ी वो भैंस दूध देना किसी भी दे देगी नहीं, फिर वो किसी भी कंडीशन में दूध नहीं देगी। तो भैंस के लिए ढिलाई नहीं बरतना है। वो अगर यदि एक टाइम हो रही है तो आपको बिल्कुल कंटिन्यू उसका पीछा पकड़ के रखना है। कैल्शियम का जो जेल आता है, चाहे कैल्शियम मस्ट जेल एडवांस की बात करें या अदर कंपनियों के जो कैल्शियम आते हैं उसको दीजिए। कम से कम कितना देना है, तीन सौ एम एल रोज़, यानी कि मिनिमम तीन दिन तक दीजिए। इससे आपकी ये प्रॉब्लम पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी। इसके बाद हरे चारे की पूर्ति कीजिए। गर्मी के मौसम में यदि आपकी भैंस गाभन है तो आप कहीं से भी कैसे भी व्यवस्था करके उसको हरा चारा देंगे तो आगे जब ब्याएगी तब ऐसी स्थिति नहीं बनेगी, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। साथ में आपको एक चीज़ का और ध्यान रखिए कि चूने का पानी के अंदर चूना ज़रूर मिलाइए पीने के अंदर, ताकि धीरे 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 कैल्शियम की जो है पूर्ति उसमें होती रहे। और एक साथ में क्या लोग किसान भाई गलती करते हैं, गलती ये करते हैं कि भैंस को जो क्या करते हैं कि कैल्शियम की पूर्ति करने के लिए बोतल वगैरह चढ़वा देते हैं। साथ में ये ना करें कभी भी। दूसरी गलती ये रहती है कि उनको पता रहता है किसान भाई को कि मेरी भैंस एक टाइम दूध दे रही है, तो वो क्या करते हैं, किसी पशु चिकित्सक से संपर्क करते हैं या फिर किसी प्राइवेट प्रैक्टिशनर से संपर्क करते हैं। यदि उनको अच्छे से एक्सपीरियंस नॉलेज नहीं है तो वो क्या करेंगे, आपको दूध उतारने वाली दवाएं दे देंगे। दूध उतारने वाली दवाओं से मतलब है कि दूध भैंस, आप आप उनके सामने यही बोलते हैं कि साहब मेरी भैंस दूध नहीं दे रही, तो दूध उतारने वाली दवाओं से कुछ भी नहीं होगा, बिल्कुल जीरो परसेंट फ़र्क पड़ेगा। क्यों नहीं फ़र्क पड़ेगा, इसका कारण बता रहा हूँ मैं आपको कि दूध नहीं देने का कारण, यदि फैक्ट्री के अंदर माल ही नहीं बन रहा है, प्रोडक्शन ही नहीं है, तो वो मिलेगा किसे? जे वैसे ही सेम भैंस के अंदर है कि भैंस के शरीर के अंदर दूध बनेगा ही नहीं तो वो दूध देगी कैसे? तो दूध बनाने के लिए आपको कैल्शियम की पूर्ति करना पड़ेगी। इसका एकमात्र यही इलाज है। आलतू फालतू किसी भी इलाज में धागे दोरे या किसी भी टोने टोटके पर विश्वास मत कीजिए। केवल आपको जागरूकता लाना है, अपना नॉलेज बढ़ाना है। वीडियो को शेयर कीजिएगा, आपको बहुत अच्छी मैंने जानकारी बताई है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।